आज तक आपने सिर्फ यह सुना होगा कि पाकिस्तान के कुछ नेता और कुछ सिरफिरे नेता कभी कभार यह बयान देते थे कि पाकिस्तान के पास एटम बम है, और कभी कुछ सिरफिरे कट्टरपंथी मजहबी नेता या मौलवी ये बयान देते थे कि पाकिस्तान के पास एटम बम है। पर आज पहली बार इंडी गठबंधन के एक अत्यंत वरिष्ठ और सिरमौर नेता Farooq Abdullah साहब ने यह बोला है कि पाकिस्तान के पास एटम बम है। यानी जो वहां के कभी शायद इक्का दुक्का मौकों पे छोड़ के वहां के किसी सीरियस नेता ने नहीं बोला, वहां के सिर्फ पाकिस्तान के सिरफिरे नेताओं ने बोला, इंडी गठबंधन के सिरमौर नेता वो बोल रहे हैं। और यहां पर सवाल सिर्फ एक बयान का नहीं है। मैं इंडी गठबंधन और कांग्रेस पार्टी से सात सीक्वेंस कोट करना चाहता हूं जो पिछले एक हफ्ते में हुए हैं। नंबर वन, पाकिस्तान के पूर्व मंत्री Fawad Chaudhry in letter and spirit ये बयान देते हैं कि बीजेपी की सरकार जानी चाहिए, मोदी हटना चाहिए, उसके बाद जो मर्जी होगा कर लेंगे। ये शब्दशः और भावशः वही है जो विपक्ष के नेता कहते हैं। फिर दूसरी घटना होती है, second sequence, the same Fawad Chaudhry, और मैं पुनः याद दिला दूं, ये फवाद चौधरी वही है जिसने कहा था कि पुलवामा तक मैंने घुस के मारा है, ये सरकार के मंत्री के रूप में। फिर same Fawad Chaudhry, second point, अब वो जवाहरलाल नेहरू को महान सोशलिस्ट और राहुल गांधी को साहब कहते हैं। Then third sequence, Maharashtra में नेता प्रतिपक्ष विजय वडेट्टीवार छब्बीस ग्यारह के हमले में, जिसमें कांग्रेस की सरकार ने भी पाकिस्तान को दोषी माना, और यह बात अंतरराष्ट्रीय एजेंसियों, एफबीआई के इन्वेस्टिगेशन से लेके सब जगहों पर पाकिस्तान ही दोषी है, हाफिज सईद उसका करता धरता, और उसके लिए इवन कांग्रेस की सरकार ने पाकिस्तान से भी उसको मांगने के लिए रिक्वेस्ट, गुजारिश, दरख्वास्त दी थी, और वो उस पर कवर फायर देने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता है कि पाकिस्तान को ऐसा मॉरल कवर फायर कभी भारत के किसी नेता ने दिया होगा। Then comes the fourth sequence, fourth event in the sequence. Punjab के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी पूंछ में हुए हमले पे जिस प्रकार का शर्मनाक बयान देते हैं, वो एक बार फिर पाकिस्तान की करतूतों पर पर्दा डालने का काम है। अब आप देखिए, ये सीक्वेंस लगातार आगे बढ़ता है। फिर Fifth event in the sequence, आज ही सुबेरे फिर वही विजय वडेट्टीवार, महाराष्ट्र में कांग्रेस के नेता प्रतिपक्ष, अपने बयान पे कायम रह के एस एन मुशरिफ की किताब कोट करते हैं। अरे मैं उनसे पूछना चाहता हूं, किसी एक्स वाई जेड की किताब का तुम्हारे लिए ज्यादा मायने या आपकी सरकार में इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज, आपकी सरकार के कोर्ट और आपकी सरकार द्वारा शहीद हेमंत करकरे को दिए गए अशोक चक्र, किसका क्या सम्मान अधिक है? अरे चंद कट्टरपंथी वोटों की सियासत के लिए पाकिस्तान को कवर फायर देने के लिए किस सीमा तक आप जाएंगे? क्या आप अपनी सरकार की जांच एजेंसी को झुटलाएंगे? आप अपनी सरकार के कोर्ट को झुटलाएंगे? और इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट्स, अब किसकी मृत्यु कैसे हुई, किस गोली से हुई, ये बाकायदा जांच एजेंसी में आता है रिपोर्ट में। Then comes the sixth point, Congress के वरिष्ठ नेता, देखिए एक कश्मीर से हैं, केरल से हैं, शशि थरूर, बांग्लादेश के अखबार डेली स्टार में आर्टिकल लिखते हैं। पहले तो ये बात समझिए, चुनाव भारत में हो रहे हैं और जनमत बनाया जा रहा है बांग्लादेश में, और फिर वहां क्या लिखते हैं, मोदी हैज टू गो। भैया बांग्लादेशी अखबार में काहे लिख रहे हो भाई? और उसके उपरांत उसमें शब्द प्रयोग करते हैं इंडियन एडमिनिस्टर्ड कश्मीर। कश्मीर नहीं, ये वो भाषा है जो पाकिस्तान प्रयोग करता है, Indian administered Kashmir. And then comes the seventh sequence, today's statement of Mister Farooq Abdullah. क्या ये सात सीक्वेंस, मैं कांग्रेस पार्टी से पूछना चाहता हूं कि ये सात दिनों के सात वचन क्या साफ साफ नहीं दर्शा रहे हैं कि अगर माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि कांग्रेस के मैनिफेस्टो पर मुस्लिम लीग की छाप है, तो अब मैं पूरी जिम्मेदारी से कह सकता हूं इंडी गठबंधन के नेताओं पर पाकिस्तान की छाप है, उनके बयानों पर। और छाप ही नहीं है, उनकी एक एक आवाज में पाकिस्तान की गूंज नजर आ रही है, वो उसके सुर में सुर मिला रहे हैं। मतलब मैं अगर ये बात कहूं कि ऐसा लगता है कि सरहद के उस पार वो उधर बैठे हुए हैं पाकिस्तान के लोग और इधर बैठे इंडी गठबंधन के नेता, और दोनों एक दूसरे से ये कह रहे हैं कि मिले सुर मेरा तुम्हारा, तो मोदी लहर में कैसे मिले किनारा, क्योंकि ये पहले भी इसमें जा चुके हैं। और अगर ये कह दिया जाए कि इंडी गठबंधन के नेताओं में पाकिस्तान के चंद सिरफिरे नेताओं की आत्मा प्रवेश कर गई है तो अतिशयोक्ति न होगी, क्योंकि मैं अकेले सिंगल आइसोलेटेड बयान की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक पूरा सीक्वेंस बना रहा हूं। सात दिनों के सात वचन महज संयोग नहीं हो सकते, ये सोचा समझा खतरनाक प्रयोग है। और ये कितना खतरनाक है मैं इसलिए भी कह रहा हूं, विनम्रता और चुनौती से पूछता हूं, राहुल गांधी जी और इंडी गठबंधन से कि आपका एक प्रमुख सहयोगी जो उस राज्य से आता है जहां से आप सांसद हैं, कम्युनिस्ट पार्टी कहती है भारत का परमाणु भंडार समाप्त कर देंगे, मैनिफेस्टो में कहते हैं। और दूसरा गठबंधन सहयोगी कहता पाकिस्तान के पास एटम बम है। मैं देश के करोड़ों लोगों से कहना चाहता हूं, इन दोनों का मिलाकर जवाब समझ लीजिए कि ये कितना खतरनाक खेल खेल रहे हैं। और मैं ये भी कहना चाहता हूं Farooq Abdullah साहब से कि आपने क्या शब्द प्रयोग किया कि चूड़ियां पहन रखी हैं, मतलब आप भारत की स्त्री शक्ति का एक प्रकार से अपमान कर रहे हैं। ये सोच आपकी विदेशी सोच है, ये वही है जो राहुल गांधी जी कहते हैं शक्ति से लड़ना है। मैं बताना चाहता हूं, भारत की नारी शक्ति में वो क्षमता रही है कि कित्तूर की रानी चेन्नम्मा से लेके रानी दुर्गावती से लेके रानी अहिल्याबाई से लेके रानी लक्ष्मीबाई से लेके रानी अबक्का से लेके, जिसने समय पड़ने पर वो दिखाया कि रणचंडी की अतृप्त प्यास में दुर्गा का उन्मत्त हास में यम की प्रलयंकर पुकार जलते मरघट का धुआंधार। तो आपको नहीं समझ में आता होगा, ये राहुल गांधी के विदेशी सलाहकारों के विदेशी मानसिकता वाले सलाहकारों को ये नहीं समझ में आता होगा। तो ये प्रकार से भारत की महिला शक्ति और स्त्री शक्ति का भी अपमान है। और इसलिए मैं ये बात कहना चाहता हूं राहुल जी से कि मैं आपकी तरह, जैसे आपने माननीय प्रधानमंत्री जी के लिए तू तड़ाक की भाषा, अपमानजनक भाषा की थी, मैं भाषा की वो मर्यादा न लांघते हुए साफ साफ पूछना चाहता हूं इंडी गठबंधन के लोगों से कि कांग्रेस वालों के लिए आदरणीय और अभिनंदनीय और हर राष्ट्रभक्त के लिए निंदनीय राहुल गांधी जी, आप जवाब दें कि ये सात वचन क्या कह रहे हैं, ये आप किस षड्यंत्र के हिस्से बन रहे हैं और कौन सी शक्तियों के हाथ में खेल रहे हैं। मगर मुझे पूर्ण विश्वास है कि वो जवाब नहीं दे पाएंगे, क्योंकि उनकी स्थिति अब दयनीय हो गई है। और ये वैसी ही दयनीय है कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो काम किया था बालाकोट स्ट्राइक में, तो याद करिए, मैं उनको याद दिलाना चाहता हूं और Farooq Abdullah साहब भी सुन लें कि हमने वो काम किया था कि पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में पाकिस्तान के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने उस समय के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी साहब को कोट करते हुए कहा था कि शाह महमूद कुरैशी साहब बैठे थे, आर्मी चीफ आए, और ये हमारा बयान नहीं है, फ्लोर ऑफ द हाउस पे पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में पाकिस्तान के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का बयान है कि आर्मी चीफ के पांव कांप रहे थे और उन्होंने कहा खुदा का वास्ता है अभिनंदन को वापस कर दो वरना इंडिया शाम तक अटैक कर देगा। साहस ये होनी चाहिए, ना कि ये उस पराजित मानसिकता का प्रतीक कि बड़े और ताकतवर मुल्क होके आप सिर्फ जो प्रधानमंत्री ने कहा डोजियर देते रहे, वो डोजियर देते थे। अब ये मोदी जी की सरकार है जो डोज देती है, डोजियर नहीं देती है। इसलिए मैं अंत में देश की जनता से कहना चाहूंगा, चुनाव होते रहेंगे, राजनीति होती रहेगी। जैसे आज प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि मोदी रहे न रहे, ये देश रहेगा। अटल बिहारी वाजपेयी जी कहते थे सरकारें आएंगी जाएंगी, चुनाव होंगे, सब कुछ होगा, मगर ये देश रहना चाहिए। तो मैं इसलिए देश की जनता से कहना चाहूंगा कि कहनी है एक बात, मुझे आज देश के प्यारों से संभल कर रहना, अपने घर में छिपे हुए गद्दारों से। धन्यवाद।
प्रश्न संतोष।
सुधांशु जी, आपने तमाम कांग्रेस और इंडी गठबंधन के नेताओं का जिक्र किया। आज फिर झारखंड में एक वाकया हुआ, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, गठबंधन सरकार के मंत्री, ईडी की रेड हुई और उनके निजी सहायक के नौकर के घर से करोड़ों रुपए की बरामदगी।
हम्म, वो आलम साहब ने वो काम किया है कि पूरे आलम में उनकी जो बात गई है, तो इससे एक बात बहुत समझ लीजिए। ये राहुल गांधी जो कहते थे ना कि मैं आऊंगा, सर्वे करूंगा और फिर संपत्ति का बंटवारा कर दूंगा, क्रांतिकारी कदम उठाऊंगा। अब ईडी के सर्वे में दिख रहा है कि संपत्ति का बंटवारा किस ढंग से हो रहा है। मतलब मंत्री तो छोड़िए, मंत्री के निजी सचिव तो छोड़िए, निजी सचिव के नौकर के यहां करोड़ों मिल रहे हैं। तो देश की जनता को समझना चाहिए कि ये तथाकथित संपत्ति के बंटवारे की तथाकथित क्रांति के बारे में अगर कोई उनके मन में भ्रांति हो देश में तो वो स्पष्ट हो जानी चाहिए। मतलब ऑन the lighter note कहूंगा कि ये तो वो वाली बात है ना, जैसे पुराने जमाने में एक डायलॉग सुनते थे कि साहब इतनी गोलियां चलेंगी कि खोखे बटोरने वाले भी लखपति हो जाएंगे। तो आज स्थिति यह है कि मंत्री के निजी सचिव के नौकर करोड़पति हो गए साहब। तो बस अब ये मुझे लगता है कि अब कुछ कहने की, सुनने की, समझने की जरूरत नहीं हो गई। जो आंखों के आगे दिख रहा है उनके तथाकथित संपत्ति के बंटवारे के फार्मूले को, चूंकि उन्हें हिंदी की बातें और भारतीय भाषाओं संस्कृत की अच्छी नहीं लगेंगी, तो उनके लिए कहना चाहूंगा कांग्रेस के लिए कि हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। तो फारसी में भी समझ लीजिए, बिल्कुल सामने दिख रहा है।